हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई में व्यस्त होंगे। आपकी इसी पढ़ाई को आगे बढ़ाते हुए आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक नया चैप्टर, एक नया अध्याय, जिसका शीर्षक है Bharat Desh. तो बच्चों, एक बहुत ही सुंदर सी प्यारी सी कविता है जो किसके बारे में है? जो हमारे भारत देश के बारे में है। तो आइए इस कविता को शुरू करते हैं। आप लोग भी ध्यान से सुनिएगा और मेरे साथ गुनगुनाइएगा। भारत देश हमारा है, सब देशों से न्यारा है। तो क्या कह रहा है कवि? ये भारत देश किसका है? ये हमारा देश है और सभी देशों से न्यारा है। न्यारा यानी कि बिल्कुल अलग है। उच्च हिमालय मस्तक इसका, पग पर छलके सागर है। नदियाँ भरी है शीतल जल से, झीलें झरने गागर हैं। तो बच्चों, कवि क्या कह रहा है अगली पंक्तियों में? कवि कह रहा है कि उच्च हिमालय मस्तक इसका, तो जो ऊँचा हिमालय है वो कैसा है? इसके माथे या मस्तक के जैसा है। और पग पर छलके सागर है। पग यानी कि पैरों पर क्या है? सागर क्या कर रहा है? छलक रहा है। यानी कि आपको पता है कि पैरों में क्या है? हिंद महासागर क्या है? उसके चरणों को धोते रहता है। ऐसे ही नदियाँ भरी हैं शीतल जल से, और नदियाँ क्या हैं? शीतल यानी ठंडे ठंडे जल से हमेशा भरी हुई रहती हैं। झीलें झरने गागर हैं, और क्या है यहाँ पे? अनेक प्रकार की झीलें हैं, झरने हैं और गागर हैं। झरने गागर का मतलब क्या हुआ? जो छोटे छोटे तालाब हैं, ठीक है ना। तो अब आगे बढ़ते हैं। पेड़ों पर लटके मीठे फल, धरती पर हरियाली है, खेत खलिहान है भरे अन्न से, हर घर में खुशहाली है। तो बच्चों क्या कह रहा है कवि? पेड़ों पर क्या है? मीठे मीठे फल लगे हुए हैं और धरती पर चारों ओर हरियाली फैली हुई है। सारे खेत खलिहान यानी कि हमारे जो खेत हैं और हमारे जो आँगन है वो किससे भरे हुए हैं? अन्न से भरे हुए हैं। और जब क्या है, सभी के खेत खलिहानों में अन्न होगा तो सब लोग क्या होंगे? खुश होंगे। तो इसलिए क्या है, हर परिवार में, हर घर में खुशी ही खुशी फैली हुई है। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं। देश हमें प्राणों से प्यारा, इसको सदा संवारेंगे, शांति दया की राह अपनाकर जग का आदर्श बनाएँगे। तो बच्चों क्या कह रहा है कवि? कह रहा है कि यह देश हमें क्या है, प्राणों से भी प्यारा है और हम इसको क्या करेंगे? सदा संवारेंगे यानी कि सजाएँगे। शांति दया की राह अपनाकर। तो हम कौन सा मार्ग चुनेंगे? शांति का रास्ता चुनेंगे, दया का रास्ता चुनेंगे और जग का आदर्श बनाएँगे। और जग में क्या करेंगे? इस संसार में एक आदर्श स्थापित करेंगे, एक आइडियल बनेंगे, है ना।
तो बच्चों आगे बढ़ते हैं। भारत देश हमारा है, सब देशों से न्यारा है। तो ये भारत देश क्या है? हमारा देश है। और ये क्या है? सभी देशों से बिल्कुल अलग है, बिल्कुल भिन्न है, बिल्कुल न्यारा है। तो बच्चों, कैसी लगी ये कविता आपको? आशा करती हूँ कि आपको ये कविता अच्छे से समझ में आई होगी और अपने देश के बारे में आपने बहुत सारी जानकारियाँ ली होंगी। इसके साथ ही आप लोग इसे याद भी करने की कोशिश कीजिएगा। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और हाँ, इसका अभ्यास भी ज़रूर कीजिए।